Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे vrat स्पेशल साबूदाना की खिचड़ी। तो बहुत ही आसान रेसिपी और जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने हाफ कप साबूदाना लिया है और इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से धुल लेंगे। तो यहाँ पर जो है वो अच्छे से धुल चुका है। अब हम इसका पानी छान लेंगे और ऐसे इसे एक दो बार और धुल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग इसे तीन बार पानी से अच्छे से धुल लिया है। अब हम इसमें वन फोर्थ कप पानी ऐड कर देंगे और इसे तीन से चार घंटे तक सोक करने के लिए रख देंगे। तो आप इसे ओवरनाइट भी सोक करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साबूदाना जो है वो अच्छे से फूल चुका है। ये देखिए हाथ से अच्छे से मैश हो रहा है। अब हम इसकी खिचड़ी बनाएंगे। तो खिचड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच घी या तेल गरम कर लेंगे। इसमें एक से दो चम्मच मूंगफली, जो कच्ची मूंगफली होती है, उसे डालकर ऐसे मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। तो यहाँ पर हम मूंगफली को एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मूंगफली जो है अच्छे से भुन चुकी है। अब हम इसे निकाल कर एक साइड में रख देंगे और उसके बाद हम उसी कढ़ाई में एक चम्मच घी और डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा ऐड कर देंगे। फिर हम इसमें बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक इंच अदरक और दो हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया है। इसे दस सेकंड तक भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें करी पत्ता ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को दस से बीस सेकंड तक भून लेंगे। तो यहाँ पर जो अदरक है वो अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें उबला हुआ आलू ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ के आलू को बारीक कट कर लिया है और इसे एक मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए पका लेंगे। तो यहाँ पर आलू अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने हाफ टमाटर को बारीक कट करके इसमें ऐड कर दिया है और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें सोक किए हुए साबूदाना ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए मिला देंगे, जिससे कि सारी चीज़ें जो हैं आपस में अच्छे से मिल जाएंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें जो हैं आपस में अच्छे से मिल चुकी हैं। अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिलाते हुए पका लेंगे। तो अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक और पका लेंगे। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि हमें साबूदाने को तब तक पकाना है जब तक कि ये हल्का सा ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। तो ऐसा होने में इन्हें तीन से चार मिनट तक का समय लगेगा। तो लगभग तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं साबूदाने जो हैं वो पूरी तरीके से पक चुके हैं। इस स्टेज पर हम इसमें भुनी हुई मूंगफली ऐड कर देंगे और इसके बाद इसमें दो से तीन चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और एक मिनट तक और पका लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं sabudana khichdi जो है एकदम अच्छे से बनकर तैयार हुई और इसका एक एक दाना जो है एकदम अलग अलग दिख रहा है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और अगर आप चाहें तो एक चम्मच नींबू का रस भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। मैं इसमें नींबू का रस नहीं ऐड कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। तो आपको यह रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे कि ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के अपडेट आपको मिलते रहें। तो लास्ट में हम इसे थोड़े से धनिया पत्ती के साथ गार्निश कर देंगे, जिससे कि यह देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो आप भी यह रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और इसको एंजॉय कीजिए।